हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM HUB में। जैसा कि आप लोगों ने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा, फर्जी विज्ञापन से सावधान, साथ में 18,000 पर संविदा भर्ती का विज्ञापन निकला हुआ है, इसका आधार इंटरव्यू भी होगा, पूरा मामला देखेंगे। साथ में बहुत ही महत्वपूर्ण PSC और VYAPAM की फ्री में कोचिंग दिया जा रहा है। क्या है पूरा मामला, कहाँ दिया जा रहा है, पूरा विस्तारपूर्वक बातचीत करेंगे। तो जल्दी से चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें। तो देखिए, सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण फर्जी विज्ञापन से जो आपको सावधान होने बोल रहा हूं, देखिएगा। यहाँ बताया गया है कि डीकेएस हॉस्पिटल में जीएनएम और डीएनएम और एनएनएम में भर्ती का झांसा, भर्ती विज्ञापन से सावधान, डीकेएस में भर्ती के नाम पर दे झांसा, अस्पताल प्रबंधन भी अनजान। रजिस्ट्रेशन फीस के नाम पर मांग रहे पंद्रह सौ रुपये, नौकरी लगाने के लिए तीस हज़ार की डिमांड। साथ में बताया गया है कि डीके सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल में 20 पुरुष व महिला पदों पर भर्ती को लेकर एक विज्ञापन जारी किया गया। इसमें एक साल का अनुभव मांगा गया, अनुभव भी नहीं होने पर 15 अक्टूबर तक आवेदन किया जा सकता है। वहीं साढ़े बारह हज़ार रुपये सैलरी देने की बात कही जा रही है। जब यहाँ पे पत्रिका पेपर में आया, इस विज्ञापन में दिए कॉन्टैक्ट नंबर में संपर्क किया तो एक महिला ने फ़ोन उठाया। उक्त महिलाओं ने जो है पंद्रह सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस के साथ जय स्तंभ चौक स्थित रवि भवन के पाँचवें फ्लोर में आने की बात कही। वहीं नौकरी लगाने के नाम पर तीस हज़ार रुपये की मांग की। जब पत्रिका की टीम रवि भवन पहुंची और संबंधित कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क किया तो मोबाइल बंद बताया। यहां आने पर ऑफिस का भी पता नहीं चला। इस संबंध में डीकेएस हॉस्पिटल को प्रबंधन को भी जानकारी नहीं है। प्रबंधन का कहना है कि ऐसी कोई भर्ती अस्पताल से नहीं निकली है, यह पूरी तरह से फर्जीवाड़ा है। इस प्रकार से कोई भी भर्ती अस्पताल में नहीं निकली है। अस्पताल में जीएनएम का पद भी नहीं है। इस पद के लिए फर्जी विज्ञापनों से लोग सावधान रहे। ऐसी कोई भी भर्ती की बात सामने आती है तो एक बार जरूर अस्पताल में संपर्क करें। फर्जीवाड़ा करने में स्थानीय लोग सक्रिय, इस प्रकार से यहाँ बताया गया है। तो आप लोगों को इसी कारण बोलता हूँ, बहुत ही सावधान होकर आप लोग ये सब काम करिएगा, क्योंकि एक एक पैसा अत्यंत कीमती है। और इस प्रकार के खबरों को सबसे पहले आप टटोले और जो भी भर्ती विज्ञापन निकला है उसकी प्रमुख संस्था में जाए और वहां पता लगाए कि क्या ये भर्ती निकली है कि नहीं। इस प्रकार से देखिए बहुत सारा फर्जीवाड़ा चलते रहता है। कहीं आपको नौकरी लगाने के नाम पर आपको ठगी मिलेगी तो कहीं आपको किसी और चीज़ में ठगी मिलेगी। तो आप लोग का पैसा अत्यंत कीमती है। पैसे के साथ साथ आप अपना समय भी देते हैं, तो इन सब चीज़ों से आप सावधान रहिए और सतर्क रहिए। दूसरी और बहुत ही महत्वपूर्ण, चयन का आधार इंटरव्यू। जी हाँ, संविदा भर्ती है, अट्ठारह हज़ार रुपये मिलेगा, अच्छा खासा सैलरी है अट्ठारह हज़ार रुपये। बात करें, पद का नाम है विद्या मितानी, निकला है बीजापुर जिले में। अच्छी बात है कि वॉक इन इंटरव्यू के तहत होगा, जो कि 18 अक्टूबर 2022, मतलब आज है 16, परसों जो है आपको यहाँ वॉक इन इंटरव्यू में जाना है बीजापुर में। बताया गया है इसका जो शैक्षणिक योग्यता है, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्था से गणित विषय में 50% के साथ स्नातकोत्तर समकक्ष एवं बीएड की उपाधि अनिवार्य है। याद रखिएगा, इसके लिए अट्ठारह हज़ार रुपये प्रति माह आपको दिया जाएगा। चयन की प्रक्रिया रहेगी कि 60% जो है साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के आधार पर मेरी सूची तैयार की जाएगी। साथ में चयन सूची में जो समिति का निर्णय अंतिम एवं मान्य होगा। चयन प्रक्रिया में अभ्यर्थियों को साक्षात्कार में उत्तीर्ण हेतु 40 अंकों में से 20 अंक प्राप्त करना अनिवार्य है, मतलब न्यूनतम पासिंग मार्क्स भी यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो गई और पूरा जो है इसका बीजापुर वाली वेबसाइट में आप जाके देख सकते हैं, या तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में भी जुड़ सकते हैं। अब ये हो रही है आपकी नौकरी की बात। अब बात करते हैं मुफ्त में PSC और VYAPAM की कोचिंग की। ये जो है वैसे तो सभी जिलों में प्राय प्राय कहीं ना कहीं इसका निकलते रहता है, परंतु वर्तमान में धमतरी के पीजी कॉलेज के एक हॉल में लगेगी क्लास। बताया गया है कि युवा करियर निर्माण योजना के तहत पीजी कॉलेज में जो धमतरी में है वहाँ एक हॉल में निःशुल्क PSC और VYAPAM की कोचिंग होगी। इसकी शुरुआत जो है शुक्रवार को हो चुकी है, मतलब कल जो है वो हो चुकी थी परसों। इसकी शुरुआत शुक्रवार को ही। यह निःशुल्क कोचिंग हर दिन दो बैच में होगी, जहां विद्यार्थियों को PSC और VYAPAM में सभी विषयों पर अलग-अलग कोचिंग मिलेगी। उन्हें उन्हें आने वाले परीक्षा के लिए तैयार किया जाएगा। निःशुल्क कोचिंग जो है बताया गया कि विधायक के सौजन्य से हुआ इस प्रकार से। तो आप लोग एक बार जाके देख सकते हैं। जो लोग बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग नहीं जा, जा पा रहे हैं कोचिंग के लिए, तो आप लोग अगर धमतरी के मूल निवासी हैं तो बिल्कुल आप जाइएगा। अगर धमतरी के आसपास रहते हैं तो एक बार आप जाके देख सकते हैं, क्योंकि अगर आप लोगों को बाहर जाने का मौका नहीं मिल रहा है तो आप लोग अब तो खैर ऑनलाइन का सिस्टम भी चालू हो चुका है, तो ऑनलाइन में जुड़ सकते हैं। अगर आपको फ्री में कोचिंग लेना है तो आप यहाँ पर भी जा सकते हैं। तो जाइएगा, पता लगाइएगा और मुफ्त में कोचिंग कीजिएगा। अब रही बात, ये सारी चीज़ें आप लोगों के काम की थी। बहुत ही महत्वपूर्ण बातों पर अगर मैं बात कर ध्यान आकर्षण करना चाहूँगा आप सभी का, तो देखिएगा, आप सभी को मैंने कंटिन्यू बताया है कि बहुत सारे लोग जो है एडीओ, हॉस्टल वार्डन और बहुत सारी वैकेंसियों के संबंध में कंटिन्यू सवाल कर रहे हैं। पर कल एक शानदार या आज शाम को जैसा ही समय मिलेगा, बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है आप सभी के लिए। कारण क्या है, देखिए, आरक्षण के मुद्दे पर पूरा एजेंडा तैयार हो चुका है। कल है कैबिनेट की मीटिंग, कल जो भी होगा आप लोगों को बता दिया जाएगा, लेकिन बहुत ही शानदार चीज़ें होने वाली है। एक चीज़ आप लोग याद रखिएगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात, बहुत सारे अब जो कि दिवाली का जो त्यौहार है मात्र छः से सात दिन बचा है और प्रायः सभी के घरों में साफ सफाई, रंगाई पोताई, ये सारी चीज़ें होते रहती है।
जो बहुत सारे जो तैयारी कर रहे हैं PSC VYAPAM की कोचिंग की, उन सभी के घर में ये सब काम होंगे। तो जाहिर सी बात है अब थोड़ा सा डिस्टर्बेंस उन सभी को चालू हो जाएगा। जो घर से बाहर रहते हैं अब वो घर की ओर थोड़ा सा लौटना चालू कर दिए होंगे, क्योंकि दिवाली जो है 24 को है और लगभग आज 16 हो गया है। तो अब मान के चलिएगा सभी की जो अब कुछ दिनों में रवानगी होगी अपने अपने घरों में। तो देखिएगा त्यौहार तो आप अच्छे से मनाइएगा, लेकिन ये ना भूलें कि आने वाले समय में वैकेंसियाँ है। तो आप लोग ये ज़रूर अपने माइंड में रखिएगा कि जिस समय आप लोग घूम रहे हैं या किसी कहीं और टाइम वेस्ट कर रहे हैं, कोई दूसरा व्यक्ति उतनी ही तल्लीनता से पढ़ाई कर रहा है। तो आप लोग के माइंड में जब ये चीज़ रहेगा तो याद रखिएगा आप लोग कहीं ना कहीं पढ़ाई करने बैठेंगे। जब भी अगर आप लोगों को पढ़ाई करने का मन नहीं करता या कहीं घूमने जाने का मन करता है, एक बार दिमाग में लाइएगा ज़रूर कि आपका दोस्त, आपका टॉपर व्यक्ति कहीं ना कहीं वहाँ पे पढ़ाई कर रहा है जब आप घूम रहे हैं। घूमिएगा ज़रूर और त्यौहार भी ज़रूर मनाइए, पर एक तय समय सीमा, क्योंकि याद रखिएगा आने वाला समय में बहुत सारी वैकेंसियाँ हैं और बहुत ही शानदार पॉजिटिव न्यूज़ है। आपको मैं आज शाम को या कल दे दूंगा, लेकिन याद रखिएगा तैयारी आपकी जोरों की होनी चाहिए। ठीक है, तो आज का वीडियो यहीं तक। आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।